उन्होंने जैसे अभी कहा कि मैं संगठन का आदमी रहा हूं और लंबे अरसे तक उन्होंने BJP के संगठन में काम किया है, महत्वपूर्ण पदों पर काम किया है। अब लेकिन प्रधानमंत्री के तौर पर जैसा आप अभी कह रहे थे, इनका फीडबैक सिस्टम क्या है?
और उसमें एक चीज़ तो सौरभ है कि किसी एक चीज़ पे वो निर्भर नहीं रहते। जैसे सिर्फ पार्टी, पार्टी के किसी एक नेता या सिर्फ प्रभारी, ये सिस्टम बिल्कुल उनका नहीं होता। वो अलग-अलग चैनल के मार्फत वो फीडबैक लेते हैं। जैसे जो जनप्रतिनिधि मौजूदा हैं अगर उनसे फीडबैक लेंगे तो जो पहले के जनप्रतिनिधि हैं उनसे भी लेंगे। संगठन में अगर प्रभारी से अगर ले रहे हैं तो फिर चुनाव प्रभारी से ही लेंगे, संगठन के आम लोगों से लेंगे, आम कार्यकर्ता से लेंगे। अगर जर्नलिस्ट की अगर बात कर रहे हैं तो उनसे भी समझते हैं कि आप लोग क्या सोच रहे हैं, क्या फीडबैक आपको मिल रहा है। नौकरशाह जब जाते हैं केंद्रीय योजनाओं को लेकर तो उनसे फिर वो पूछते हैं, फिर उसके आधार पर डाटा मंगाते हैं। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को जितना मैंने फॉलो किया है सर, सिर्फ कह देने से वो यकीन नहीं करने, करने वाले नेताओं में नहीं है कि आपने कह दिया वो मान लिए। उसके पीछे वो फैक्ट्स ढूंढते हैं, उसके पीछे डाटा ढूंढते हैं, उसके पीछे लॉजिक और रीज़न ढूंढते हैं। और ज़ाहिर तौर पर इन सारी चीज़ों के आधार पर अगर अपना आप कोई ओपिनियन बनाए तो वो ज़्यादा बेहतर नज़र आता है, ज़्यादा साइंटिफिक नज़र आता है, जो कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का ये तरीका है।
और हर चुनाव से पहले उन्हें खुद अंदाजा होता है कि इस, इस चुनाव में पार्टी की परफॉर्मेंस क्या होने जा रही है।
बिल्कुल सौरभ, और ये चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ कि कई इलेक्शन में, और ये सिर्फ जीतने वाले की बात मैं नहीं कर रहा हूँ, जहाँ BJP हारी भी है इस दरमियान 2014 के बाद हम बात कर लें, बिहार का जैसे पहला जो चुनाव था या दिल्ली के चुनाव की हम लोग बात कर लें, तो इन सारे इलेक्शन में जहाँ या तो BJP जीत रही है या फिर BJP जहाँ हारी, उनको बखूबी ये पता रहता था। और कई सारी इन्फॉर्मेशन ऐसे हमें ऑफ रिकॉर्ड मिलती थी, जब प्रधानमंत्री के साथ तीन चार नेताओं की बैठक होती थी, उस बैठक में जब नेता फीडबैक देते थे, पीएम वहाँ पे सीधे उन्हें काउंटर करते थे कि नहीं, मेरा मानना ऐसा है और मेरी जो जानकारी है वो इस तरह की चीज़ होगी। और बाद में जब नतीजे आते थे तो वैसा ही होता था। तो BJP के संगठन के आप किसी भी व्यक्ति से बात करें सौरभ, या फिर अगर भारत सरकार में काम करने वाले अधिकारियों से बात करें, वो इस बात को कहते हैं कि अगर आप प्रधानमंत्री के पास जाते हैं किसी चीज़ पे चर्चा करने को लेकर, तो वहाँ पर आपको बहुत तैयार होना होता है, क्योंकि कब कौन सा सवाल वो पूछ देंगे, कब कौन सा डाटा मांग देंगे, आपको नहीं पता होता है। जैसे आपने एक चीज़ देखा होगा कि हालांकि वो सरकार की चीज़ है, चुनाव की चीज़ नहीं है, कि बहुत सारे सचिवों के साथ वो बैठक करते थे। कई सारे सचिवों ने हमें ये बताया, अलग-अलग मंत्रालय के जो सचिव बैठते थे, कि हम सचिव हैं, रात दिन हम डाटा में रहते हैं, हम आंकड़े में रहते हैं, हम काम करते हैं रात दिन, लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कई बार अपने सवाल से हमें चौंका देते हैं और हमें ये समझ नहीं आता कि प्रधानमंत्री ने ऐसे कैसे पूछ दिया। और जो चार घंटे पाँच घंटे की बैठकें होती थी सेवन एल के एम पे, या होती हैं अभी, अब तो वर्चुअली होती हैं, तो उसमें भी बीच बीच बैठक में वो ऐसे सवाल पूछते हैं जहाँ पर अधिकारी चौंक जाते थे। संगठन की बात करें तो संगठन को लेकर ऐसा ही है कि जब भी किसी राज्य का कोई प्रभारी उनसे मिलने जाए या संगठन का कोई नेता उनसे बातचीत कर रहा है, पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष उनसे बात कर रहे हैं, संगठन महामंत्री बात कर रहे हैं, कोई भी व्यक्ति जब उनसे बात करता है तो जब वो पूछते हैं तो उसके बाद ठीक बाद में अगला सवाल उनका ये रहता है कि ऐसा कहने के पीछे आपकी वजह क्या है, क्या डाटा है आपके पास, कौन से आंकड़े आपके पास हैं, और उसके बाद फिर से उसे क्रॉस चेक करने का उनका अपना सिस्टम रहता है।
आ, मतलब बिल्कुल एक तरीके से फीडबैक का सिस्टम जो है प्रधानमंत्री का बिल्कुल थॉरो है। अब देवेंद्र से बात करते हुए उनका दावा तो ये है कि 2014 जैसी परिस्थिति उनको कम से कम उत्तर प्रदेश के अंदर दिखाई दे रही है और बाकी राज्यों में भी चुनाव का जो फीडबैक है BJP के लिए BJP के लिए पॉजिटिव है। बहरहाल india TV को दिया गया प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का ये इंटरव्यू आपको बता दें सोशल मीडिया पर और खासतौर पर Twitter पर जबरदस्त तरीके से ट्रेंड कर रहा है। BJP के बड़े बड़े नेता, केंद्र सरकार के मंत्री प्रधानमंत्री के इस इंटरव्यू को सोशल मीडिया पर शेयर कर रहे हैं। BJP के राष्ट्रीय अध्यक्ष JP Nadda ने भी प्रधानमंत्री मोदी के इंटरव्यू के एक हिस्से को अपने Twitter हैंडल से शेयर किया है। JP Nadda ने अपने ट्वीट में प्रधानमंत्री के इंटरव्यू के उस हिस्से को शेयर किया जिसमें प्रधानमंत्री मोदी केदारनाथ धाम में हुए विकास कार्यों की बात कर रहे हैं। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि विकास कार्यों की वजह से उत्तराखंड में BJP की लहर चल रही है। परिवारवादी पार्टियां अपना सब कुछ खो चुकी हैं, उन पर जनता को भरोसा नहीं है।
केदारनाथ की त्रासदी, इतने सालों तक वो हो नहीं पा रहा था।
जी।
इवन मैं चौदह में आया, मैंने काम शुरू किया, लेकिन वहां पर हमारे लिए अनुकूल सरकार नहीं थी, तो काम आगे ही नहीं बढ़ रहा था।
जी।
लेकिन सत्रह में जैसे ही हमारी सरकार बनी तो आप देखिए केदारनाथ धाम में कितना बड़ा विकास हुआ और उसका परिणाम क्या आया कि सारे रिकॉर्ड ब्रेक करने वाले यात्री वहां आए।
जी।
यात्री आने के कारण वहां की रोजी रोटी तो उसी पर चलती है, तो कितने लोगों को रोजगार मिला।
जी।
अब आज उत्तराखंड में होम स्टे का काम इतना तेजी से बढ़ रहा है ताकि माताओं बहनों को भी अपने घर में ही एक आध एक आध मेहमान को रखते हैं, साल में उनको अस्सी सौ दिन ऐसे मेहमान मिल जाते हैं, तो उनका जीवन में बहुत बड़ी आय बढ़ रही है।
जी।
यानी हर क्षेत्र में उनका प्रगति हो रही है। तो मैं इन सभाओं में देख रहा था, पूरी तरह भारतीय जनता पार्टी की एक प्रकार से लहर है।
जी।
भारतीय जनता पार्टी को विजयी बनाने का मूड है।
जी।
दूसरा, लोग देख रहे हैं कि भाई अब ये अब ये पार्टियां परिवारवादी पार्टियां हैं, कांग्रेस पार्टी अपना सब कुछ खो चुकी है, उसके भरोसे कोई अपना भरोसा जीवन क्यों लगाएगा जी।
देखिए, जहां जितने ये इस, इस बार चुनाव में राज्य जा रहे हैं, खासतौर अभी पांच में से चार राज्य, इनमें भारतीय जनता पार्टी की सरकार है और तो सब जगह कहीं ना कहीं एक एंटी इनकम्बेंसी का फैक्टर जो है वो चुनाव में कोई भी पार्टी होती है उसके अगेंस्ट रहता है, तो BJP के खिलाफ भी इस वक्त कुछ ना कुछ तो होगा ही। भले ही प्रधानमंत्री ने यूपी में खासतौर पर प्रो इनकम्बेंसी की बात कही थी, लेकिन अगर वो उत्तराखंड की बात करते हैं तो उत्तराखंड में किए गए कामों को वो जब गिनाते हैं देवेंद्र, तो उसमें खास तौर पर जो चार धाम यात्रा को लेकर के काम हुआ है उसका जिक्र सबसे पहले करते हैं।
जी। यह निश्चित तौर पर, और वो आप कह सकते हैं कि उत्तराखंड राज्य के लिए एक लाइफलाइन का काम करता है, क्योंकि वो पर्यटन ही सबसे बड़ा रेवेन्यू का सोर्स है उत्तराखंड के पास। और ऐसी स्थिति में आप ऑल वेदर रोड बना रहे हैं, इन चार धाम को लेकर जो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप कर रहे हैं उससे ज़्यादा से ज़्यादा टूरिस्ट वहाँ पर आएंगे, तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि राज्य के लोगों के लिए, वहाँ के लोगों की बेहतरी के लिए ये कितना बड़ा कार्ड है और ये कितना ज़रूरी था। उत्तराखंड की अगर आप पहले की बात करें तो आपको समझ में आएगा कि राज्य बनने के बाद या राज्य बनने से पहले उस हिस्से की बात जब ये यूपी के साथ हुआ करता था, एक तरह से पिछड़ा था, आज आप देखें तो जो ऑल वेदर रोड हैं और उत्तराखंड आप सौरभ लगातार जाते रहते होंगे, वहाँ पे आपको समझ में आता होगा कि पहले के इंफ्रास्ट्रक्चर और अभी के इंफ्रास्ट्रक्चर की आप तुलना करें तो कितना बड़ा फ़र्क आया है। और ये फ़र्क सिर्फ इंफ्रास्ट्रक्चर को लेकर नहीं है, बल्कि आर्थिक गतिविधियाँ इससे इतनी ज़्यादा जुड़ी रहती हैं कि लोगों के डेवलपमेंट के लिए बहुत ज़रूरी रहता है। और इसलिए PM मोदी बार बार इस बात को का जिक्र करते हैं। आपको याद होगा कि पहले जब उत्तराखंड में वो गए थे तो उन्होंने किस प्रकार से कहा कि पहाड़ की जो जवानी है और पानी है, दोनों पहाड़ के काम नहीं आता, और ये बहुत ज़रूरी है कि ये दोनों ही चीज़ें पहाड़ के काम आएँ और उस हिसाब से योजनाएं बनाई जाएँ।
अच्छा, और जो मुख्यमंत्री जो हैं बदले गए, तीन मुख्यमंत्री बदले गए, उसके बाद अब पुष्कर सिंह धामी के कंधे पर जो है जिम्मेदारी है चुनाव में पार्टी को विजयी कराने की। पुष्कर सिंह धामी को लेकर के प्रधानमंत्री की क्या राय है?
निश्चित तौर पे युवा नेता हैं और जब सौरभ इनके बारे में चयन किया गया तो आपने देखा कि त्रिवेंद्र सिंह रावत को हटाया गया, उसके बाद तीरथ सिंह रावत आया और तीरथ सिंह रावत को लेकर बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्सी होनी शुरू हो गई और शायद बीजेपी के शीर्ष नेतृत्व को यह समझ में आया होगा कि ये फैसला ठीक नहीं है और उस लिहाज से अचानक आनन फानन में उनको बदलने का जब फैसला लिया गया तो उसके बाद सौरभ बहुत सारे नाम चल रहे थे। और पुष्कर सिंह धामी की बात करें तो शायद किसी ने नहीं सोचा होगा पुष्कर सिंह धामी सहित कि मुख्यमंत्री के तौर पर पुष्कर सिंह धामी होंगे। जाहिर तौर पे जब बीजेपी संगठन ने यह फैसला लिया, प्रधानमंत्री मोदी से इस बात की को लेकर राय ली गई, तो पुष्कर धामी का अपना जो ट्रैक रिकॉर्ड है, जो बैकग्राउंड है, एक तो युवा नेता हैं, बहुत सहज हैं, इसके अलावा जो पृष्ठभूमि है, सैन्य पृष्ठभूमि है, स्टूडेंट पॉलिटिक्स से आए हुए हैं, तो ये समझते हैं कि संगठन के लोगों को साथ लेकर कैसे चलना है। तो इन सारी खूबियों के बाद यह फैसला किया गया। और जब PM मोदी साहब ने यह कहा कि कांग्रेस का, क्योंकि पूरा कैंपेन आप देखें तो आमतौर पर एक तो पहाड़ की प्रकृति ऐसी होती है सौरभ की, चाहे हिमाचल प्रदेश की आप बात कर लें, उत्तराखंड की बात कर लें, कि एक पार्टी जो सत्ता में रहती है पाँच साल बाद वहाँ के लोग उसे बदल देते हैं, एक ट्रेंड सा रहता है। ऐसे में कांग्रेस पार्टी के लिए ये और बड़ा ट्रंप कार्ड है कि आपने तीन तीन मुख्यमंत्री बदल दिए और बार बार इस बात को हरीश रावत भी अपने कैंपेन में उछालते रहे हैं। PM मोदी ऐसा नहीं मानते कि इसका कोई निगेटिव असर पड़ेगा और पुष्कर सिंह धामी की जो अपनी खासियत है, उनका ऐसा मानना है कि वो लोगों का दिल जीतने में कामयाब रहेंगे। और जिस प्रकार से उनको चेहरा बना के आगे लगातार घुमाया गया और हाल के दिनों में आपने देखा कि पुष्कर सिंह धामी ने अपना जो कैंपेन चलाया है, बहुत लो प्रोफाइल रख के उन्होंने अपना कैंपेन चलाया।
बिल्कुल, और अभी उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड के परिप्रेक्ष्य में उन्होंने परिवारवाद की राजनीति की भी बात की। और अगर हम हरीश रावत साहब को देखें तो बहुत सीनियर नेता हैं अपनी पार्टी के, लेकिन देखा गया है कि कैसे अपने परिवार को टिकट दिलाने के लिए, अपने बच्चों को राजनीति में सेटल करने के लिए इस बार भी उन्होंने काफी जद्दोजहद की है। और कांग्रेस पार्टी भी एक किस्म का डिवाइडेड हाउस नजर आता है।
जी हाँ बिल्कुल सर। और आप देखें तो ये तब हो रहा था जब चुनाव का आखिरी समय है, चुनाव की तारीख नज़दीक आ रही है, चुनाव का ऐलान हो चुका है, उसके बावजूद हरीश रावत लगातार अपने परिवार को लेकर उलझे हुए थे, टिकट को लेकर उनकी अपनी सीटें हो रही थी कि यहाँ से नहीं लड़ेंगे वहाँ से लड़ेंगे। इसके अलावा कांग्रेस के नेताओं के बीच आपसी खींचतान बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी, उसमें आपने बहुत सारे सार्वजनिक बयान भी सुने होंगे। हरीश रावत ने किस प्रकार से दुखी हो गया एक ट्वीट भी किया था।
और दूसरी तरफ आपने हरक सिंह रावत का भी उदाहरण देखा, जिसको कांग्रेस पार्टी ने शामिल कराया, परिवारवाद का ही मसला वहाँ पर भी था। तो ये सारी चीज़ें तब हो रही थी जब चुनाव एकदम सिर पर सवार था। और सौरभ, मैं आपको बताऊं कि बीजेपी के लिए उत्तराखंड में जो चुनौती है वो खुद आपस में है, इसलिए नहीं है कि कांग्रेस पार्टी वहाँ पर बहुत मजबूत है, क्योंकि विकल्प वहाँ पे दो ही पार्टियां हैं, इसलिए कांग्रेस पार्टी आपको वहाँ पे बहुत मजबूती से लड़ रही है। और बहुत सारे सर्वे में आपने देखा होगा कि कांग्रेस पार्टी को सीटें ज़्यादा बताई जा रही हैं। तो उसकी बड़ी वजह यह है कि जो एंटी इनकम्बेंसी फैक्टर होता है उससे बीजेपी जूझ रही है, ना कि कांग्रेस पार्टी वहाँ पर बहुत मजबूत है।
India TV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।